इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे steel authority of India limited के बारे में, जिसको हम SAIL के नाम से भी जानते हैं। कंपनी ने जस्ट अभी अपने क्वार्टर टू के नंबर्स पब्लिश कर दिए। तो सबसे पहले बीओडी के आउटकम की बात करें तो रिजल्ट्स के अलावा अनदर कोई अनाउंसमेंट नहीं है। तो डिविडेंड, बोनस या फिर स्प्लिट के रिगार्डिंग कोई भी न्यूज़ नहीं है और मार्केट एस्टिमेट भी किसी भी ब्रोकर ने इस कंपनी पे नहीं दिया था, ना ही डिटेल्स आपको कहीं देखने को मिलेंगे। अगर कोई किसी वीडियो में बता रहा है आपको तो बिल्कुल वो गलत बता रहा है। तो चलिए देखते हैं SAIL के इस बार के कंसोलिडेटेड नंबर्स कैसे रहे। सारे फिगर करोड़ में ऑलरेडी हैं। क्वार्टर टू की अर्निंग से वन की, देन लास्ट ईयर का क्वार्टर टू का डेटा आपको थर्ड कॉलम में देखने को मिलेगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सपोर्ट नहीं किया है तो प्लीज़ आप इस चैनल को भी सपोर्ट करें, सिर्फ और सिर्फ सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके। टोटल इनकम की बात करें जो कि रेवेन्यू और अदर इनकम को ऐड करके आती, क्वार्टर टू लास्ट ईयर में 29,000 करोड़ की इनकम थी, वो इस बार 24,000 पे आ गई और क्वार्टर वन में 24,174 थी, वो इस बार 24,842 पे आ गई। तो बहुत ही नॉमिनल सी अपसाइड है क्वार्टरली, बट ईयरली बेसिस पे आपको काफ़ी बड़ी गिरावट इस बार देखने को मिलेगी। सेम अगर एक्सपेंसेस की बात करें, ईयरली इनकम कम है तो एक्सपेंसेस भी 27,000 से 23 पे आ गए, क्वार्टरली 23,871 से 23,824 पे। तो इस बार एक्सपेंसेस आपको दोनों ही साइड पे कम देखने को मिलेंगे, क्वार्टर और ईयरली। देन डिस्कस करते हैं कंपनी को टोटल प्रॉफिट या loss for the period after all the adjustment कितना हुआ। तो लास्ट ईयर क्वार्टर टू की अगर बात करी जाए तब कंपनी के प्रॉफिट थे वो अप्रॉक्सीमेटली दोस्तों 1305 करोड़ के थे, वो इस बार 897 पे आ गए और क्वार्टर वन में 81 करोड़ का प्रॉफिट था, वो 89 897 पे आ गया। तो बहुत ही ज़बरदस्त नंबर है दोस्तों। ईयरली बेसिस पर जिस तरीके से इनकम कम थी तो कंपनी के प्रॉफिट भी 1300 करोड़ से कम होके 897 पे आ गए और क्वार्टरली काफ़ी अच्छी ग्रोथ है, जो कि प्रॉफिट क्वार्टर वन में 81 करोड़ के थे मात्र, वो इस बार 897 पे आ गए। तो क्यू वन क्यू काफ़ी ज़बरदस्त नंबर है और ईयरली बेसिस पे एक डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। सेम रिफ्लेक्शन ईपीएस में 3.16 से 2 पे आ गया ईयरली ईपीएस, क्योंकि प्रॉफिट डाउन है। क्वार्टरली प्रॉफिट बढ़े तो ईपीएस भी 0.20 से बढ़ के 2.17 पे आ गया। तो ओवरऑल दोस्तों इस बार 800 करोड़ से ज़्यादा के प्रॉफिट हुए कंपनी, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर काफ़ी अच्छे नंबर्स हैं। तो बिल्कुल मार्केट का भी एक पॉजिटिव रिएक्शन हो सकता है और शेयर प्राइस में तेज़ी आ सकती है। तो आपके पास SAIL के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।